प्रदेश में नागरिकता संशोधन कानून का विरोत तूल पकरता जा रहा है इसी कड़ी में रविवार को इंदौर में सम्विधान बचाओ, देश बचाओ, अभ्यान के तहट एक सभा आयोजित की गई इस सभा को पूर्वु मुख्यमंत्री दिग्विजय सिंग सामाजिक कारिकरता में धपाट कर अनंद मोहन माथूर और अभिनेत्री स्वरा भासकर ने संबोधित किया सभा में बड़ी संख्या में अल्पसंख्यक समुदाय के लोगों ने मौजूद होकर केंदर सरकार के नीतियों के खिलाफ जम कर नारे बाजी की यह नजारा है इंदौर शेहर के महालक्ष्मी नगर ग्राउन का जहां राजनितिक पार्टियों और सामाजिक संगठनों द्वारा केंदर सरकार के खिलाफ प्रदर्शन किया गया इस सभा में हजारों के संख्या में लोगों ने मौजूद होकर सम्विधान बचाओ देश बचाओ के नारे लगाए और मोदी सरकार के खिलाफ नारे बाजी की सभा में मुख्य रूप से उपस्थित फिल्म एक्ट्रिस स्वरा भासकर ने केंदर सरकार और संग पर जम कर हमला बोला स्वरा ने साफ शब्दों में कहा कि यह काला कानून है जो देश को बाट रहा है इस दोरान बड़ी संख्या में मौजूद लोगों ने स्वरा भासकर के साथ मिलकर सरकार और आरेसेस के खिलाफ जम कर नारे बाजी भी की वही स्वरा भासकर ने भाजपा के राश्ट्री महा सचीव के लाश विजयवर्गी के पोहे वाले बयान पर फलटवार करते हुए विवादित बयान भी दिया और यही एक सुपूत है केलाश विजयवर्गीय साहब भाज बताईए मुझे आजीवन जो आदमी पोहा जले भी खाके बड़ा हुआ हो और उसे फिर पोहा बांगलादेशी लगने लगे तो उससे क्या पूशिएगा आप यही पूशेगा ना आपके अंकल क्या भूख रहे हो यही पूशेगे और मेगी एक सिंपल सी मतलब सा तरक है कि अगर पोहा बांगलादेशी है तो जो आदमी आज जीवन पोहा खाके बड़ा हुआ है वो भी बांगलादेशी हुआ दिखाओ अपने कागज, दिखाओ अपने पीड़ी के कागज, और नहीं है कागज तो आप जाओगे नागरिक्ता की सूची से बाहर हम पर ये इम्तिहान लागों करने से पहले ये सरकार के सारे नेता दिखाए अपने कागज हमें हमें दिखाओ अपने कागज इसके साथ ही सपरा भासकर ने संग पर बड़ा हमला करते हुए कहा कि नागपूर में बैठे लोग नफरत का नशा करते हैं और उन्हीं के इशारों पर जामिया में गोलिया चलाई जा रही है आपको किसी बॉलिवोड की अभी नेतरी की ज़रुत नहीं है आपको किसी नेता की ज़रुत नहीं है माफ कीजेगा मैं किसी का अनादर निरादर नहीं करना चाहती लेकिन आपको हमारी जरूरत नहीं है आप भूज में काफ़ी है क्योंकि हमारा सम्विधान आपके दिल में जिन्दा है और आपने इस देश के छादरों ने इस देश के महिलाओं ने और इस देश के शान्दी पून विरोधियों ने ये थाबिक किया है कि हमारा सम्विधान, हमारा तिरंगा गांधी जी का सपना और हमारे सम्मिधान की जो मूल और आदर्श है वो हमारे अंदर जिन्दा है और जब तक वो जिन्दा है हम इन सडकों पर है राहत इंदौरी सहथ की एक और बहुत कमाल की लाइन थी कि सभी का लहू शामिल है ज़र्टी में किसी के बाप का हिंदौस्तान थोड़ी ना है बिल्कुल सही किसी एक शप्स के बाप का हिंदौस्तान नहीं है हिंदौस्तान हम सब के बाप का है हम सब की माओं का है वही दिगविजय सिंग ने भी सभा में C.A. और N.R.C. को लेकर संबोधन किया साथ ही केलाश विजवरगी के पोहे वाले बयान को लेकर और प्रधान मंत्री नरेंद्र मोधी को आड़े हातो लिया व्यक्ती आता है डेली पुलिस हाथ में हाथ रखके खड़ी हुई है और वो आके गोली चलाता है क्रोनलोजी समझ में आई के नहीं आई और इसके बाद इतना गंभी बात कहने का दंड सेंट्रल इलेक्शन कमिश्ण ने नहीं दिया क्रोनलोजी समझ में आई के नहीं आई इस क्रोनलोजी कर नड़ाई हमको लगना इस दोरान कारिक्रम के संयोजक पूर्व महादिवक्ता आनद मोहन मातुर ने प्रोदुशन कारियों को समविधान का पार्ट पड़ाया और उन्हें NRC के दुश्परिणाम बताए इसके साथ ही लोगों से NPR के कागस नहीं दिखाने की अपील की सभा में समाथ सेवी मेधा पार्टकर ने केंद्र सरकार के फैसले का विरोद करते हुए नरेंद्र मोधी पर निशाना साधा है अन्दोलन का सरकारों पर राजनीतिक दलों पर बड़ा हसर आया है अब देखे कितने सारे राजनीतिक दलों ने अब CAA NPR और NRC को नका रहा है पर हम चाहते हैं कि वो कुछ कदम आगे बढ़े हर राजनीतिक दल जो इसका विरोद करते हैं उन्होंने ये घोशित करना चाहिए कि हमारा कोई भी कर्मचारी कोई भी अधिकारी NPR या NRC की प्रोसेस में शामिल नहीं होगा और जो संगात्मक राज्य शासन की यंत्रणा है उसका सम्मान करते हुए उन्होंने अपने विधान सभा में ही नहीं जहां जहां उनका शासन है उस जिले जिले स्तर पर प्रस्ताव पारित करनी चाहिए और हम तो जो आज़ादी का अर्थ समझते हैं वो केवल राजनीतिक आज़ादी नहीं, वो सामाजिक और आर्थिक आज़ादी जो हमको गाओं में चाहिए, जो हमें मुहले में चाहिए, जो आज महिलाओं को मिली है, वो हमारे हर महिला भाई और बच्चे को भी चाहिए इस सभा में जानी मानी हस्तियों के साथ साथ बच्चों ने भी हिस्सा लिया और इस कानून को लेकर अपने विचार साज़ा किये कारिकरम की समापती के बाद मीडिया से बात करते हुए कॉंग्रस नेता दिगविजय सिंग ने केलाश विजय वर्गी और प्रधान मंत्री नरेंद्र मोधी पर दिये गए बयान को लेकर अपनी बात कही इस प्रधर्शन के दौरान हजारों की तादाद में लोग उपस्थित थे जिसके चलते सुरक्षा व्यवस्था को देखते हुए भारी पुलिस बल तैनाद रहा इस प्रधर्शन को देखते हुए यहां कहना गलत नहीं होगा कि CAA, NRC और NPR की लडाई सिर्फ राजनितिक दलों तक ही सीमित नहीं रह गई है बलकि देश का हर नागरिक अपने हग के लिए सड़क पर उतर चुका है अब देखना यह होगा कि केंद्र सरकार इस विरोध के जवाब में क्या कदम उठाती है बिरो रिपोर्ट जेसर टाइम्स इन दौर